देखो बच्चों, आज जो तुम सब यहाँ हो, इसका मतलब यह नहीं कि तुमने कोई गलत काम किया है, या फिर तुमने कोई कानून तोड़ा है, छोटी सी गलती की वज़े से, तुम्हें यहाँ आना पड़ा, इसे जेल मत समझना, समझना पढ़ाई करने होस्टेल आए हो, यहाँ से लोग पढ़के टीचेर, डॉक्टर, लॉयर बने हैं, अगर तुम लोग अची तरह से पढ़ाई करोगे, तो सरकार मुफ्तम सिक्षा देने के लिए तैयार है, इसलिए तुम में से कौन-कौन क्या-क्या पढ़ना चाहता है, तुम्हारे लक्ष क्या है, एक-एक करके बताओ, सर, मेरा नाम कुमार है, सर, मैं वकील बनना चाहता हूं, सर, गुड, कोट में इनसाफ के लिए लड़ सकते हो, तो जज भी जरूर बन सकते हो, समझ गया बेटा, बैट जाओ, सर, मेरा नाम शावन है, सर, मैं पुलिस वाला बनना चाहता हूं, पुलिस बनने क के लिए दस्वी भी काफी है तो वहीं डिग्री पास करके IPS के लिए प्रिपेर होके तुम इस भी भी बन सकते हो ठीक है तुम्हारा नम क्या है बेटा मेरा नम सूरिया है सर तुम फ्यूचर में क्या बनना चाहते हो CM. GM क्या? GM नहीं सर, CM. Chief Minister. पार्टी ओफिस है तो नहीं है हलो क्या बात है सुपा राजू आधी रात को मिटिंग क्यू बुलाया है अरे आपको पता नहीं क्या दस दिन में इलेक्शन का रेजल्ट्स है सर वहीया कुछ तो आया होगा उसे देखके मैडम को थोड़ा टेंशन आ गया होगा वही बात है ना? वजय यही होगी सर और क्या होगा? अर्वे बचे हुए असेंबली सीटों में इंडिपेंडन्ट केंडिडेट्स के जीतने की आश्रंका है इसलिए इस बार हमारी पार्टी को सरकार बनाने के लिए दस सीटें हर हाल में चाहिए इन दस सीटों को हमें पक्का करना होगा इसलिए पूरे राच्य में जितने वाले इंडिपेंडन्ट केंडिडेट्स खड़े होंगे उन सब को हमारी पार्टी में शामिल करना होगा तब ही हम सरकार बना पाएंगे अब हम सब को क्या करना होगा मैडम? आपके एक इशारे पे आपके लिए काम करने के लिए आपके पीछे सौ लोग हैं जो कुछ भी कर सकते हैं उनको ठुकरा के इतनी भारी बारिश में अगर आप मुझे ढूनते हुए आए हैं तो मैं समझ सकता हूँ मैटर कितना सीरियस है बोलिए बार्शा आपके लिए क्या कर सकता है राज्यभर में जीतने वाले उन इंडिपेंडन्ट कैंडिडेट्स की ऊपर हमें जल्द से जल्द ग्राउन लेवल पर काम शुरू करना होगा विपक्षी पार्टी कोशिश करें उससे पहले हमें हें उनको खरीदने की कोशिश करनी है आज इस सुम्र में भी इतने सालों से मैं एक विपक्ष की पार्टी ही चला रही हूँ बार्शा इसलिए चाहे कुछ भी हो जाए सरकार तो हमारी ही बंनी चही बार्शा आपकी बात सही है मैडम, लेकिन इस दर्मियान सरकारी पार्टी से मिला हुआ वो गुंडा दुरगा हमारी तरफ आने वाली इंडिपेंडेंट्स को अपनी तरफ नहीं खीचेगा इसकी क्या गैरेंटी है काटने वाले कुत्ते को बान्थ के रखते हैं, इस लिए इस बार उसके उपर नौन-विलेबल केसिस लगवा कर उसे जेल में बंद रखा है इसका मhtला हमारे लिए कोई खत्रे की बात नहीं है न मैडम इस काम को अंजाम देने के लिए तुम्हें एक काम करना होगा क्या करना है बोलिए बेड़ागी सेंट्रल जेल में एक कैदी है आट-दस आदमियों को जेल भेज कर उसे मरवाना हुगा नाम क्या है उसका? दुर्गा अच्छा बहुतो एक कर दा सकत्ः और बहुतो! जो, तुब तुब परागा! परोस्तो! बाइ, बाइ, आ पारी उंको इंको भार! वरन्म해 जिरे डिने को चेशने डिरें को… कर दandırOkay फिर योट शायुट एजएएएएएएएएएएएएएएए़ कर सी अरे अरे कर साober हआएएएएएएएऩएएए ऋबड़ वह आए, है değişए अए Whew हाँ, है नह नहाँ हाँ वह जड़ overlap मॉर्टया याँ जसरया वह, हाँ हाँ अरा Kenneth the ruler is here to break it all make us own rules let me keep you you gotta be new change you wanna see he's gonna be the way you won't believe up oop up up गसे अजयए निरुिस अता है। झाल नहीं सफर कि अग्य भार मिला हैंग आप उसे मुझ पर छोड़ दीजे मेडम, मैं देख लूँगा यह जेल है, कोई PUBG खेलने का ग्राउंड ग्राउंड नहीं समझ गया बोल क्यों नहीं रहा है, क्यों मारा उन लोगों को नजरे नीची करो, काइदे में रहोगे तो फाइदे में रहोगे मुन्ना नहीं तो, मेरे बारे में तुम जानता नहीं हो, सीधे की हार जेल में फेंक दूँगा एई, तुम लोग क्या देख रहे हो, इसे ले जाके सेल में डाल दो जेलर साब क्या हुआ बाशा, बात क्या है मैं अपने दस छोगरों को आपके जेल भीज रहा हूँ इस बार किसे टपकाना है दुर्गा नाम है उसका दुर्गा बुले तो वो सरकारी पार्टी का आदमी है ना हाँ साब, वही है उसको उड़ाने के लिए अपोदिशन वालों से कितना लिया है और उसमें मेरा कमिशन कितना है हमेशा की तदा आपके अकाउंट में ट्रांस्पर हो जाएगा स्टेट में इस बार भी हमारी सब्ता आने वाली है इसलिए कल मेरे फार्म हाउस पर आप सब के लिए एक पार्टी रखी है हलो सर, सीम सर सिंट्रल जेल से जिलर मधुसुदन बोल रहा हूं सर आपको एक खास बात बताने के लिए ही मैंने फोन किया क्या बात है बोलो जेल में आए हुए आपके लोगों को मारने के लिए उपोदिशन वालों ने सुपारी दिया है सर अगर आपको आपके लोगों की जरूरत नहीं है तो मैं बीच में नहीं आऊंगा लेकिन अगर आपको इनकी जरूरत अभी भी है तो अपनी जान पर खिलकर भी मैं उन्हें बचा लूँगा अब आप बताईए आप किन लोगों को मैं बचा लूँगा या फिर उनके हवाले छोड़ दूँ भूजे ज़रा दस मिट का टाइम देजे ठीक है सर, मैं आपके कॉल का इंतजार करूँगा अब पूरा काम उसी के हाथ में है अगर हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे तो वो पार्टी फिर से सत्ता में आ जाएगी तो फिर वो हमारे किस काम कर रहेगा इस बार जैसा आप सोच रहे हैं सत्ता हमारे हाथ में नहीं है मामा 70% उन्ही के फेवर में है ये बात तुझे कैसे पता इलेक्शन सर्वे रिपोर्ट्स में वो हमसे ज्यादा स्ट्रॉंग है मामा अगर वोर्स काउंटिंग में भी वो हमसे आगे निकले तो हमें कुछ और MLS की जरूरत पड़ेगी मामा अब उनको धमका के डरा के हमारी पार्टी में लाने के लिए हमारे लिए दुर्गा ही लास्ट आप्शन है मामा और हमारे दंदे में तो गधे को भी बाप बनाना पड़ता है वो सबब मुझे पर छोड़ दीजिए मैं देख लूँगा लेकिन आपके आदमियों को प्रोटेक्ट करना है तो बहुत बड़ा अमांट खर्च हो सकता है सर वो मैं देख लूँगा सर मेरा एक छोटा सा डाउट है सर क्या डाउट है आपने दुर्गा को मरवाने के लिए पैसे लिए थे न आप बचाने के लिए पैसे ले रहे हैं ये बात मेरे पले नहीं पड़ी सर मुझे थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा है पागल कहीं से इसी को अंग्रेजी में पॉलिटिक्स बोलते हैं और हमारी भाशा में बोलते हैं राजनीती समझे ये लोग फिर से जेल में आ गए न अब लगता है जेल में कोई बड़ा कांड होने वाला है उसे कब मारने का सोचा है वो सके तो आज ही आज छोड़ देना कल विजिटिंग आवर से रहे मुम्किन नहीं होगा परसो मारने का प्लैन बनाओ ठीक है फिर लेकिन एक बात अच्छी तरह से समझ लो दुरगा को मारने के लिए मैं तुम लोगों को आदे घंटे का टाइम दे सकता हूँ आदे घंटे में ही काम निप्टाना होगा और अगर नहीं मार सके तो उस दुबारा मारने का मौका नहीं मिलेगा जाओ प्रिप्टान गड्रूरर वह से की लोगों देकिन में तो खाना ही जाओ झाल प्रिप्टान आपको से लोगों कि रूगों कि रूगों कि लोगों कि अवेकिन अवेकिन अला के रफ घ्रमीजा। क्या रिश यहां, तभी मेरे आदमी को खुर के देख रहा था न? अब मुझे, मुझे भी देख ले एक बार ए, बहरा है क्या? आखे निगाल कर गोटिया खेलूंगा, एए, बोलना तेरे से बात करे ले रे, समझ में नहीं आदा भाई क्या बोले ले एए, देख ना, एक बार, देख मुझे मेरे बारे में तुम जानता नहीं हो, जीजे की हार जल मैं फेंक दूंगा ए, तुझसे मिल ले कोई आया है, मिल ले इन सकते हैंैं हम जीजे के बेंप़ाँ, और भात करो नहीं हो हम आनिल, बौल, जीजे का ताम जाइख है, मिल जाई, जीजे का भाई झरें हो, भाया है चलो, चलो, मिलने का टाइम खटम हो गया, चलो, निकलो यह से, चलो, टाइम हो गया चल शिवा, तो निकल, मैं बाद में आता कपड़ा शिवा, भावना कैसी है? देखा, अभी याद आये ने तुझे उसकी, मुझे लगा तुब भूल गया था वो दूरगा वाशिंग एरिया में है, बिना गड़बड किये उसे टपका देना भावा बता किये उसे लिवाद भावा प्रॉब जसे ने तुझे लावाद भावाद! और उमाह की पाल मैं मुझे हर दहात लगी हुआ पाँ कि फ्वार आप साय वाह अप एड़igen के विद दो लिए हवार वारिफ। प्रड़के टुर। खुआ हो! खुआ हो! खुआ हो! खुआ हो! खुआ हो! कर दो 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 कर कि भाटा कि भाटा है भाटा बजयो यो रट जब जए बजयो यव उब आऴ ज ABOUT जब weaving कर दो हुआ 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 है हुआ है कि अद्धी हुआ है कि अद्धी है थेख नहीं हो इनके शेल में डाल दो कि अद्धी कि अद्धी बॉत दस लोगों को भेज़ोगे न, तो भी जिल में उस दूंका को नहीं मात सकोगे क्या हुआ जिलर साब क्या हुआ है? तुमने जिन दस लोगों को भेजा, उन्हें उसने कुट़््य की तरह पीटा मुझे तो लगता नहीं है उनमें से एक भी जिन्दा बचेगा आई दो जिल के अंदर एसी बचकानी हरकत मत करना जिल के बाहर ही निपटाओ फ्लानिंग जिल के बाहर करो रखो फोन आपने जो यकीन मेरे उपर किया था मैं उससे निभा नहीं पाया मैटम आप ये गन लीजे मैटम इस गन से मुझे अभी इसी वक्त यही बेमाद दीजे नहीं तो मुझे एक और मौका दीजे मैं खुद जेल में जाकर उस तुर्गा को मारूगा अगले हफते इलेक्शन के रिजल्ट आने वाले हैं अगर रिजल्ट मेरी फेवर में नहीं आए तब बताऊंगे के तुम्हें किस को मारना है मेरा नाम दुर्गा है सूरिया कल मुझे बचाने के लिए थैंक्स सूरिया तुम्हारे बारे में सुना था तुम किसी murder case में जेल आए हो सूरिया अगर तुम मेरे साथ काम करना चाहते हो तो कहो मैं तुम्हें इस जेल से बहार निकाल सकता हूँ और तुम्हारे उपर जितने cases हैं वो सब मिटा सकता हूँ वो कैसे मेरी सरकार में अच्छी जान पहचान है अगर तुम हमारे साथ काम करना चाहते हो तो कहो हमारी पार्टी सत्ता में आते ही तुमारे उपर से सारे केसे जटवा दूँगा तुम सच में मेरे उपर से वो केस निकलवा दोगे तो मैं तुमारे साथ मिलकर कुछ भी करने के लिए रेडी हो तो आज से हम दोनों फ्रेंड्स अच्छा उस दिन वो लोग तुम्हें मारना क्यों जा रहे थे ओपोजिशन वालों तो मुझे कई दिनों से मारने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि उन्हें इस बार जेल में मौका मिल गया इसलिए वो मुझे मारने आ गए अगर उस दिन वो लोग तुम्हें मार देते तो क्या होता जेल में तुम्हारे जैसे अच्छे फ्रेंड को खो देता हूँ I don't know why I blame myself Hold it for me Hello मैं दुर्गा बोल रहा हूँ बोलो दुर्गा यहां जेल में मैं गात्मी से मिला हूँ किसी छोटे मोटे मुर्डर केस में अंदर आया है लेकिन उसकी हिम्मत अलग ही लेवल किये भाई वो तो ठीक है लेकिन क्या वो हमारे काम आएगा बेशक वो हमारे काम आएगा भाई ठीक है इस बार election results अगर हमारे favor में नहीं आए तो तुम्हें बाहर आना पड़ेगा ठीक है भाई तब मैं मामा से बात करके तुम्हारे साथ उसको भी बाहर लाने का प्लाइन करोड़े वार आनाना प्लाइन काम प्लाइन क्थिजगग क्षिजग कि युम्हीम वार झात वार प्लाइन वार झात देखो सुर्या, यह सोसाइटी नहीं बदलेगी, ना ही जनता, यह सौ साल के इतिहास में तुम्हें कभी लगा है कि वोट दालने का तरीका बदला है, हमें क्या लेना है सुर्या, मेरी बात सुन, यह सब अभी से छोड़ते हैं देखो शिवा, जैसा तु बोल रहा है, यह समाज नहीं बदला होगा, पबलिक ने वोट देने का तरीका भी नहीं बदला होगा, लेकिन पबलिक को पालने वाले नेता लोगों को हमें बदलना है यार चालिस दिन के इंतजार के बाद हुआ परदाफाश जीते हुए उमिद्वार जश्न मना रहे हैं, तो हारे हुए उमिद्वार उसकी वज़ा ढूनने में जुट गए हैं जन्ता के वोट ये बता रहे हैं कि उन्हें किसी से कोई बैर नहीं दोनों मेजर पार्टियों को इलेक्शन में लगभग एक समान वोट मिले हैं राज्य की पूरे 120 एसेमली सीटों में से सरकारी पार्टी को 48 सीट मिले हैं वही ओपोजिशन पार्टी को 52 सीट मिले हैं बाकी 20 सीटे इंडिपेंडेंडेंस MLS को मिले हैं और वो ही तैय करेंगे कि राज्य में सरकार किस पार्टी की बनेगी अब उन में से कितने लोग कौन सी पार्टी को समर्थन करेंगे राज्य की सक्ता कौन सी पार्टी को जाएगी ये सब जानने के लिए शक्ती परिष्ण होने तक सब को इंतिजार करना होगा यह क्या है सर, इस बार ऐसे कैसे हो गया? अब हम क्या करेंगे सर? इस बार भी गवर्मेंट हमारी ही बनेगी. मैडम इस बार सरकारी पाटी से आपकी पाटी लीड में है, इस बार में आपका क्या कहना है? जनता को अब हमारे ऊपर यकीन आगया है, इस बार हमारे पाटी लीड में है, थैंक्यों. चे! मैडम से अमोर्याम महैं जी का फोन आए है. बोलिये XCM राम मोहन राउ जी कैसे लगे आपको इस बार के इलेक्शन के नतीजे इस बार चार सीट आपको ज़्यादा मिली है ऐसा सोच कर यह मैं समझे कि जीत आप क्यों ही है मिस शामला भारती जी आपको सरकार बनाने के लिए आपकी पार्टी का और दस एमेलेज की ज़रूत है अगर दस एमेलेज को खरिद दिया तो भी दस दिन के अंदर शक्ति परिक्षन के लिए उनका वहाँ होना बहुत ज़रूरी है तो जाहिर है कि आपके पार्टी को मेरी पार्टी से बली ठीक है राम मोहनराव जी इस बार संसद में हम विपक्ष में रहेंगे या आप विपक्ष में रहेंगे देख दें गुद्लाव ये जानते हुए कि हमारी पार्टी लीड में है ये राम मोहनराव कॉन्फिडेंटली कह रहा है कि हमारी पार्टी जीत नहीं सकती इससे ये साफ पता चलता है कि हमारी पीड़ पीछे साजिश हो रही है हमें एक leading party है हमें हमारी party को सत्ता में लाने के लिए उन 20 independence को हमारी party में लाने का कोई न कोई तरीका ढूंड़ना होगा हमें उन 20 लोगों को जल्द खरिदना होगा मैडम और उसका किवले की रास्ता है कौन सा रास्ता अनंदगीरी में 20 साल से ना हारने वाले कल्यान प्रसाद को हमें सबसे पहले खरीदना होगा मैडम उसी को क्यों? वो ही किंग मेंकर है मैडम जितने भी 20 इंडिपेंडेट उमीदवार है वो सब उसी के हाथ में रहते हैं तो फिर जल्द से जल्द बुलवाई उसे कल्यान प्रसाद को फोन करके कहो कि तुरंद मेरे फार्म हाउस पर आकर मुझे से मिले ठीक है सर लगता है सब लोग आ गए हैं तेरी वज़े से ही लेट है हाँ रुको रुको मैडम डिरेक्ली पॉइंट पर बात करेंगे इससे दोनों का टाइम बचेगा मैं भी सीधे पॉइंट पर आकर बात करूंगी आपके 20 एमिलेस को हमारी पार्टे को समर्थन देना होगा इसके लिए आपके एक-एक एमिले की कीमत बताईए एक-एक-एमिले ने अपने मदान क्षेतर में जीतने के लिए तकरीबन 50 करोड रुपए खर्च किया है एक-एक-एमिले को 100 करोड दे दीजिए क्या मतलब एक-एक-एमिले को 100 करोड मतलब इसके हिसाब से 20 एमिलेस को 2000 करोड हाँ मैडम इतना क्यों? मार्केट में आज कल रेट बहुत बढ़ गया है मैडम एक जमाने में खाना पकाने का तेल सौ रूपे रीटेर मिरता था और अब दो सो तीस रूपे हो गया है फिर भी लोग खरीद रहे हैं न वैसे जन्ता के बारे में हम को सोच रहे हैं क्या नहीं न इसलिए जैसे चीजों के दाम बढ़ गया है वोटर्स ने भी अपने रेट बढ़ा दिये हैं मैडम एक टाइम पर हजार रुपे में मिलने वाले वोट अब पाँच हजार में मिलते हैं यहां कोई भी केंडिडेट को देख के वोट नहीं डालता मैडम मतलब आपके एमेलिस को हमारी पाटी को समर्थन देना है तो आपको दो हजार करोड देने होंगे सही कहां दो हजार करोड नहीं मैडम तो फिर दो हजार पांच सो करोड मतलब धाय हजार करोड रुपे येस वो पांच सो करोड किसके लिए वो मेरा कमिशन है मैडम आपका कमिशन 500 करोड है जी मैडम मैं आपको कोई प्यास टमाटर थोड़ी न बेच रहा हूँ इस राज्जी की सत्ता 5 साल के लिए दे रहा हूँ आपको इसके बदले में एक छोट इसी 500 करोड की रिकम कमिशन लेने में कोई गलती नहीं है मैडम सत्ताधारी पार्टी का फोन अगर मेरा प्रोपोजल आपको जमता है तो फोन काट दूँगा और नहीं तो इस बार फिर से उन्हीं की सरकार बनेगी सोच लिजे सर, कल्यान प्रसाजी मेरा कॉल कट कर रहे है सर फिर से ट्राइ करो ओकी सर सर, फोन स्विच ओफ आए रहे सर ठीक है उसे वोइस मेसेज भीज़ दो ओकी शियो सर आपने धाई हजार करोण मांगे जो मैं दे रही हूँ कोई गलती नहीं होनी चाहिए शक्ती परिक्षन वाले दिन हमारे 20 MLA's आपके पीछे दो महिलाते हुए चलेंगे आप जहां साइंग करवाएंगी वहां करेंगे अब आप CM PAD की शपत लेने के लिए तैयारी कीजिए मैडम लेकिन उसके पहले हमें एक काम करना है वो क्या है मैडम? आपने मुझ से हाथ मिला लिया है ये खबर राम मोहन राव को जरूर पता चल जाएगी हमें हमारे MLS को सेफ रखना होगा इसलिए उन सभी MLS को राम मोहन राव से सेफ रखने के लिए मैंने बैंगलूरू में एक स्टार होटल पूरा बुग कर लिया है शक्ति परिक्षण होने तक वो सारे उधर ही रहेंगे आपके MLS के साथ हमारे MLS को भी मिला कर उधर भेजेंगे तो वो सब साथ में वहां सेफ रहेंगे आपकी बात सही है मैडम पर उस राम मोहन राव के डर से सिटी से इतनी दूर बैंगलूरू में MLS को रखने की जरूरत नहीं है मैडम वो क्या है ना शहर के बीचो बीच मेरे कंट्रोल में एक जगा है जिसके बारे में किसी को नहीं पता ये दस दिन हम अपने MLS को वहीं चिपाएंगे तो टाइम भी सेव होगा और अपने लोग अपने ही साथ हैं ये भरोसा भी रहेगा लेकिन उतनी सेफ प्लेस इस सिटी में कहा है सौरी मैडम शक्ती परिक्षन होने तर उस जगा के बारे में मैं आपको भी नहीं बताऊगा ठेक है फिर आपके MLS के साथ हमारे MLS को भी आपकी बताई हुए जगा पर भेजूंगी देखना कोई भूलना है सत्या सर शामला भारती जी ने कल्यान प्रसाद जी को 2500 करोर में खरीद लिया अब हमारी हालत क्या होगी सर हमारी सरकार गिर गई क्या सर इलेक्शन में मैंने 100 करोन खर्च किया अब मेरा क्या होगा सर मैं जानता हुए क्या होगा बस चुपो जा परिशान होने की जरूत नहीं है शक्ति परिक्षण में अभी टाइम है मैं जानता हुए क्या करना है आपकी बात मुझे समझ आ गई अभी मुझे क्या करना है बोलिए अनओफिशली किसी भी आलत में दुर्गा मुझे जेल से बाहर चाहिए चाहे जितने भी पैसे लग जाए तो रंच जेलर से बात करके काम को अंजाम दो ठीक है मामा, पर एक रिक्वेस्ट है बोलो क्या है? दुर्गा के साथ एक और आदमी को जेल से बाहर निकलवाना है मामा कौन है वा? उसका नाम है सूरिया उसकी गत्स, उसकी हिम्मत, वो अलग ही लेवल की है हो सकता है, लेकिन किसी भी अंजान आदमी के उपर इस तरह से आख मून कर वरोसा कैसे कर सकता है? यह स्टेट गवर्मेंट का मामला है अगर कुछ गलत हो गया तो मेरा पूरा पॉलिटिकल करियर खतम हो जाए मेरा यखिन कीजिए मामा, हमारे गवर्मेंट को गिरने से बचाने के लिए इस आपरेशन में दुर्गा से ज़्यादा वो ही एक्टिवली काम करेगा ठीक है अगर तुम उसकी इतनी तारीफ कर रहे हो तो काम कातम होता इन दोनों को फिर से जेल में डाल दूएगा मैं भी उससे जरूर मिलना चाहएगा हलो माडम, मुझे आपक इंफोर्मेशन देनी है हां बोली जेल से दुर्गा भाग गया है अपने एमेलेस को समाज़े इनको अभी छोड़के आपने वो पार्टी को इंफोर्मेशन क्यों दे दिया सर वो लोग आपस में लड़के मरेंगे तो ही ना हम जैसे लोग सेफ रहेंगे आज रात यहीं पर रुखना मैडम, कल रात ही मैंने अपने सभी लोगों को सेफ जगा पर शिफ्ट किया है और यहाँ वो सारे लोग बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं वो ठीक है, पहले मेरी बात सुनिये बोली मैडम सरकारी पार्टी वाले जेल से उस दुर्गा को बाहर लेकर आए हैं यह इंफिमिशन आई है, मैं नहीं जानती तुम क्या करोगे लेकिन हमारे सभी अमेले सेफ रहने चाहिए मैडम, दुर्गा जैसे दस लोग भी जेल से बाहर आ जाये ना तो भी हमारे अमेले स कहां है पता लगाना मुश्किल है फिर भी सामने वाली पार्टी प्लाइन कर रही है तो इसका मतलब हमें संभल के रहना है आप टेंशन मत लीजे, शक्ति परिक्षन होने तक उनको ही नहीं आपको भी आपके मलेस कहां है पता नहीं चलेगा ऐसा प्लाइन किया है ठीक है, जो भी करो संभाल कर एलेक्षन रिजल्ट के बारे में इस बार भी मेरा अंदाज़ा गलत दिकला लगता है सत्ता हाथ से जाने वाली है तुम दोनों को क्या करना ये तुम सोचाओ चाहे जितने पैसे खरच हो जाए लेकिन उस शामला ने जिन 20 इंडिपेंडेंट एमिलेस को खरीदा है वो किसी भी तरह मुझे चाहिए तुम लोगों का क्या प्लान है, बताओ क्या करोगे उन सब को किड्नाप करेंगे सर किड्नाप? हाँ सर, 20 एमिलेस को किड्नाप करना तुम्हें स्कूल के बच्चों को किड्नाप करने के जैसा लग रहा है क्या? 20 एमिलेस नहीं सर ओपोजिशन एमाईउ को मिला कर पूरे 72 एमिलेस हैं सर क्या? 72 लोग? आपकी पार्टी से जीते हुए 48 एमिलेस के साथ पूरे 120 एमिलेस को आपके बैंगलूरू वाले फार्म हाउस में बिना बंदी बनाए इस बार आप सीम नहीं बन सकते हैं सर ओपोजिशन एमिलेस तक तो ठीक है लेकिन हमारे एमिलेस के? वो तो हमारी लोग है न राजनीती में सब कुछ हो सकता है सर सब कुछ जायज है सत्ता का पलड़ा जिस तरफ है वो उस तरफ चले जाएंगे यहां जीतने से ज़ादा सत्ता जरूरी है सर अभी की सिचुएशन में अपने एमिलेस को हमें ही बचाना है सर इसलिए हमें उनके साथ हमारे एमिलेस को भी बंदी बनाना ही होगा सर तुमारा प्लान सुनने में तो ठीक ही लग रहा है लेकिन आप पोजिशन एमिलेस को किड्नाप कैसे करोगे यह मुम्किन है क्या सत्ता की जंग हर कोई जीतना जाता है पर जीत सिर्फ एक की ही होती है और उसी को वीर कहते है मैंने आपको जिसके बारे में बताया था यह वही है सर तो जरा बताओ कि शुब काम का महरत कब है इस शुक्रवार को ही आपके सभी एमिलेस को बस में बिठा के दुरगा को सौंप दीजिए दुरगा उनको बैंगलूरू हाइवे के एक धाबे पर लेकर आएगा इसी बीच ओपोजिशन के सभी एमिलेस को किटनाप करके लाने का जिम्मा मेरा होगा तुमारे प्लैन के साथ तुमारे कॉन्फिडेंस भी मुझे अच्छा लगा इस बैग में दो करोड है इससे सिर्फ एडवांस ही संचो जैसा सूचा है अगर काम वैसा ही हुआ तो तुमारे उपर जितने भी केस से उनको हटाने के साथ ही इस तरह के कई बैग्स तुम्हें मिलेगे इस बार भी आप ही सीमपत की शपत लेंगे उसके लिए तयार रही है कल्यान परशाद के फोन का लास्ट को लोकेशन कल रहा थी 11 बजे का गुलजार हाउस में दिखा रहा था तभी से लेके अब तक वो किसी के टच में नहीं है तो फिर वो पक्का गुलजार हाउस में ही है हाँ बोलो मैडम आपके लिए एक बैड निउस है गुलजार हाउस में ठहरे हुए आपके सभी MLS को सत्तावाली पार्टी के लोग किड्नाप करने की कुशिश कर रहे है आप फौरण उनको वहाँ से कहीं और शिफ्ट करवाईए ने तो CM नहीं बन पाएंगी लेकिन तुम कौन हो आपका हितैशी के लिए बैठी आप लोग अंदर बोलिए मैडम कहां है आप मैं नहीं बता सकता मैं सीरियसले कुछ पूछ रहे हूँ उसका सीधा जवाब दीजिए मैं भी सीरियसली ही बोल रहा हूँ मैडम नहीं बता सकता आप सब गुलजार हाउस में हैं ये बात मैं अच्छे तरह से जानते हूँ वो कैसे मैडम, गूगल मैप पे भी सर्च करने पर इस जगह के बारे में किसी को पता नहीं चलता सिर्फ मुझे ही नहीं, बल्कि सरकारी पार्टी वालों को भी पता है कि आप सब कहां छुपे हो अब क्या करें मैडम, उनके वहां पोँचने से पहले निकलो वहां से और अपने साथ सबी MLS को वहां से शिफ्ट कर दो लेकिन अभी क्या भी इतने MLS को कहां शिफ्ट करेंगे मैडम मैं बस भीज रहे हूँ, मेरे बैंगलोर वाले रिसॉर्ट में शिफ्ट हो जाओ, समझ गये तुम? समझ गया जी मैडम बाशा, तुम्हें मेरा एक काम करना होगा बोली मैडम हमारे सभी MLS को हम अरजिंटली एक बस से बैंगलोर रिसॉर्ट में शिफ्ट कर रहे हैं हमारी बस सेफली बैंगलोर पहुँचे तब तक तुम्हें उसे फॉलो करना है ठीक है मैडम तुरंत अपने आद्मियों के साथ बैंगलोर हाईवे पर वेट करो हेलो मैडम मैं ट्रैवल एजिंसी का बस ड्राइवर पोल रहा हूँ मैडम कहां पहुँचे तुम मैं बिल्कुल सही लोकेशन में पहुँच गया हूँ मैडम ठीक है हमारे लोग वहाँ आएँगे वेट करो ठीक है मैडम हाँ बोली मैडम बस आ गई है आप सब तुरंट वहाँ से निकल जाएए ठीक है मैडम बस आ गई है चलिए सब लोग बस में वेटिए मैडम सब लोग बस पे चड़ गया है मैडम अभी निकल सकते हैं क्या मैडम ओके मैडम बोलो सुरिया दुर्गा हमारा प्लान सक्सेस हुआ अब सभी अमेलेज मेरे कब से मैं है तुम हाईवे के धाबे पे वेट करो मैं भी पहुचता हूँ ओके क्या रहे तुछ पता बोली मैडम बस निकल गई है और थोड़ी ही देर में बैंगलोर हाईवे एंटर करेगी अगर कोई भी हमारी बस को फॉलो करता हुआ दिखे तो उसे वही मार देना मैडम हमारे एमेलाइस की बस अभी सामने से क्रोस हो गई है तुम ध्यान से हमारी बस को फॉलो करना ठीक है ठीक है मैडम एई चलो रे मैडम अभी हमारी बस हाईवे के बाजू में एक धाबा के पास रुकी हुई है नाइट जर्नी है ना बाशा चाय कॉफे पेने के लिए रुके होंगे अब इतना भी फोन करके बताऊगे मैडम मैडम अब क्या हुआ बाशा हमारे बस के पीछे ही एक और बस आके रुकी है और एक बस हाँ मैडम देखने में तो सरकारी पार्टी की MLS की बस लग रही है क्या सरकारी पार्टी की MLS की बस हाँ मैडम पक्का उनी लोगों की बस है मैडम सच में? लेकिन उनकी बस वहां क्यों आई है? पता नहीं चल रहा है मैडम. जैसे हम अपने MLS को बैंगलोर भेज रहे हैं, वैसे ही वो अपने MLS को शायद किसी सेफ जगा पर भेज रहे होंगे. हो सकता है, फिर भी दोनों बस एक ही जगा पर एक ही समय पर ये कैसे हो सकता है? तुम्हें काम करो बाशा, हमारे MLS की बस वहां से सुरक्षित निकल जाए, तब तक उनकी बस पर तुम कड़ी नज़र रखने. ठीक है मैडम. मैडम, हमारे बस ड्राइवर ने सरकारी पार्टी के बस ड्राइवर द्रुगा को मारके उनके बस को भी हमारे बस ड्राइवर ही ड्राइव करके ले जा रहे है, मैडम. वाट? उनकी बस को हमारे ड्राइवर को ले गए है? मुझे भी कुछ समझ में ने या रहा है मैदम ठेक है मैं अपने ड्राइवर को फोन करके पता लगालूड़ी पहले तुम हमारी बस को फोलो कर McD हेलो मैदम अन्वर क्या कर रहे हो तुम लोग कुछ लोग आके मुझे मार के हमारी बस को लेके गया मैदम बोली बड़ा, बाशा, बोलोग अपने ड्राइवर नहीं है, कोई क्रिमिनल्स है, उनका पीछा करो, स्टॉप देम राइट नाव बोली ये शामला जी, इस वक्त कैसे याद किया? बड़े रिलेक्स्ट मूड में लग रहे हैं आप एक शौकी न्यूस सुनाओं आपको बताईए क्या है वो? अभी तक मैंने सूचा की संसद में आपके और मेरे बीच में स्पर्धा है लेकिन हमारी इस स्पर्धा में किसी तीसरे नैंट्रिली है वो तीसरा कान है और उसने क्या किया है यह आप बताईगी तब ही तो पताईगा कि मुझे बड़ा जटका लगेगा या नहीं जेल में से आपने एक जानवर को बाहर निकल वाया मिस्टर राव उस जानवर को मार कर उस तीसरे ने हमारे MLS के साथ आपके MLS को भी किडनेफ करके वहां से भाग गया है मिस्टर राव अगर मुझे पता चला की उस तीसरे और आपके बीच में कुछ कनेक्शन है तो मेरी एक बात याद रखना आपका पॉलिटिकल करियर मैं पूरी तरह से बर्बाद कर दूगे मिस्टर रामोहन राथ क्या हुआ मामा? उस दुर्गा को कॉल कर वो फोन नहीं उठा रहा है उसके फ्रेंड को कॉल कर मेरे पॉलिटिकल करियर में ये फरस्ट टाइम है जब मैंने किसी पर यकीन करके धोका खाया बोल कौन हो रहे तू? बोला था ना ये सत्ता की जंग हर कोई जीतना चाहता है लेकिन किसी एक को ही जीत मिलती है उसी को वीर कहते है अब वो जंग शुरू हो चुकी है वीर कौन है और वो जंग किस मकसद से कर रहा है आगे आगे तुमको सब समझ में आएगा तब तक के लिए वेट एंड सी ये कौन से जगह है देंडूरूरी सौर्ट बोले थे गलती से किसी और रूर पर तो नहीं आगे घना जंगल लग रहा है ये तो सर वो क्या है कि तुम पर भरोसा करके काम सौप दिया इसके लिए तुम जे खुद को जूते मारने चाहिए अपना ये चेहरा फिर मुझे कभी मत दिखाना पता नहीं कहां से एक अंजान आदमी को लाकर मेरे सर पर बठा दिया अब देखो उसने क्या किया है सौरी मामा मर जाओ जाकर उस DGP को फोन करें ओंष अगार करें दिरुएное करें हमारी पार्टी जोइन करने के लिए इस जंगल में अगे तुमर कि अपंइबाग मल रहीं हमें कुछ भी बोलिये, लेकिन हमारी पार्टी को कुछ बत बोलना सुझेगे। तरह सामने आओ, और अपनी पार्टी की तांकत दिखाओ। Silence! जैसे धीमे आरा चिल्ला रहे हो, अपनी मर्जी से अपस में लड़ रहे हो, ये तुमारी असेमली नहीं है। ये जंगल है, पेरा जंगल, मेरा जंगल, मेरा जंगल। यहाँ कोई स्पीकर नहीं होगा, माइक नहीं होगा, ना ही वॉक आउट होगा। हम सब हाइवे से तक्रीबं 200 किलोमीटर की दूरी पर खने जंगल में हैं। बेटा, तुम लोग नेक्सरलाइस्ट हो, माओस्ट हो, टेररिस्ट हो, कौन हो बेटा तुम लोग। वो सब कहां से पैदा हुए हैं। तुम जैसे लोगों की गलती से ही वो लोग पैदा हुए हैं। बेटा, तेरी बात मैं मानता हूँ, लेकिन मैं शुगर पेशेंट हूँ। टाइम पर खाके अगर मैंने दवा नहीं लिया, तो मेरी बाड़ी कापने लग जाती है, बेटा। तुम हेल्थ मिनिस्टर हो ना? हाँ, बेटा। तुम्हारे पास बड़े हॉस्पिटल्स है, फिर भी तुम्हें ये सब बिमारियां हैं, तो तुम पब्ली का भला कैसे करोगे। बेटा, हमारे पेट में चुहें दौड रहे हैं। पहले कुछ खाने के लिए तो दे दीजी। ये क्या खाना है? ये तो जेल के खाने से भी बत्तर है। क्यों रहे? तेरी राशन की दुकान में यही चावल तो बिकता है। फिर वो लोग कैसे खाते होंगे, कभी सोचा है। बस बेटा बस, चावल खाने में कमी ही करनी चाहिए, ज्यादा नहीं खाना चाहिए। अच्छा, तो फिर इतनी जायदात कैसे बना ली। उसमें भी तो कमी कर सकते थे, पर उसमें तो करोगे नहीं। देखो बिटा, तुम्हारी बातें और कर्टूते तो कमाल की हैं, लेकिन कमी है तो बस चहरा नहीं दिखाया तुमने, जरा वो भी दिखा दू। तुझसे देखा नहीं जाएगा। अपरे, इतना डरावना है तुमारा चहरा। तो फिर देखो। हाँ, तो फिर दिखाओ ना। हमारी जिंदगी को लक्ष देता है ये महा विद्याले, हमारे भविशय को भी रचता है ये विद्याले। स्वामी विवेकानन ने कहा था कि देश का भविशय यूआ पीडी के हाथों में है, लेकिन यूआ होने के नाते हम क्या कर रहे हैं। देश के भविशय से मुझे क्या करना है। ऐसा बोलकर हम खुदी को स्वार्थी बनाती जा रहे हैं। मतलब हमारा पढ़ाई करना नौकरी करना स्वार्थ है क्या। रॉब्लीम पढ़ाई के बारे में जॉब के बारे में नहीं हैदा। तो फिर। देश के भविशय के बारे में न सोचना ही प्रोब्लीम है। जाल खरीदने के लिए पैसे देंगे, नाव खरीदने के लिए लोन देंगे, तुमसे यही वदा इलेक्शन से पहले किया गया था ना, लेकिन अब सत्ता में आकर चार साथ होने के बाद भी, एक भी वदा पूरा नहीं किया, इसको आप कब तक सहेंगे, और कितने दिन भुक मारे देश में मदान का हग क्यों दिया जाता है, जानते हो, ताकि हम एक सही नेता को चुन सके, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम बिना सोचे समझे, और उनसे पैसे लेकर वोट डाल रहे हैं, अगर ऐसा ही चलता रहा, तो कल को आपके बच्चे, और फिर उनके बच्चे, हर कि को इसी तरह की परिशानी होगी, हमें अब बिना सोचे समझे, और पैसे लेकर वोट डालने कि इस प्रथा को खत्म करना ही होगा, और अगर हमने ऐसा नहीं किया, तो सब का नाश निश्चित है, आने वाली पीडी को हम ये बताएंगे, कि वोट की जो ताकत है, उससे सरकार सब्रसक्राइं निश्चित है, आ बाते का नाश नहीं हो सर्णीघ्या का जूटन्ट सर। legit भुल FU BALte सयर्ण नहीं के वालती सब्सक्राह, तो सब्माशित है नहीं नहीं का उनके पिडरभा नहीं करने और वो भुल फो 27 नजर भनाया रखें फिल ओके सिंट उसके बा说न में कुछ करेंगे क्या बताओं बेटा इस गाव की समस्या वैसे की वैसे ही है हमारी समस्याओं को सुनने के लिए कोई वाड मेंबर नहीं आता है सरपंच को तो दिखा ही नहीं कॉर्पोरेटर काम नहीं करता और एमेले के लिए क्या बताओं चार साल पहले हमने उनको जिताय वो तो ऐसे गायब हुए जैसे गढ़े के सरसे सिंग, उनसे मिलने जाओ तो लात मार के भगा देते हैं सुनो, हम भगल वाली स्टेट में गए थे ना, तो यह यूएस गए थे, ऐसा फ्लेक्सी क्यों लगा है? हाँ सर, चलो लगए रहने दो, सर, फोटो अच्छी, लगाया किसने इसको, और कॉन सर, वो स्टूदेंट्स हैं, इन पोस्टास को देख कर वो एमले पका रियाक्ट कर रियाक्ट तो करेगा, पर कैसे रियाक्ट करेगा, वो पता नहीं चल रहा है, जैसा भी रियाक्ट करें, कोई भी प्रोग्लम आने तो, हम सब का सामना कर लेंगे साथ विल्ग जैसा अपने सोचा वैसा नहीं होगा, शकल से तो पढ़े लिखे लगते हैं, पढ़ाई की है, तो नोखे अच्छी नोखरी कर लेते हैं ऐसे पेस लगा के पोस्टर लगाने की गंदी अरकतें क्यों कर रहे हैं आप लोगे यह पॉलिटिक्स के चक्कर में क्यों फस रहे हैं यह एक दलदल है एक बार इसमें उतर गए ना फिर वोटर को काण पूछता है पांच साल के लिए आमी राजा, आमी मंत्री मतलब आपसे सवाल करने वाला कोई नहीं है क्या अब तुभी बताओ जो लोग पैसा लेकर वोट डालते हैं उनको सवाल पूछने का अधिकार है अभी जो भी हो रहा है वो इलेक्शन नहीं है कलेक्शन है हम वोट कलेक्ट करेंगे वो पैसे कलेक्ट करेंगे एक एक वोट का पांच हजार डेर लाक वोट हैं मतलब पचहपतर करोड उसके साथ दारू, बिर्यानी, नाजगाना, पोस्टर, पब्लिसिटी इनके अलावा हमारे नेता को मिलने वाले गिफ्ट्स ना प्रे तकरीबन डेर्ट सो से दो सो करोल खर्च होता है अब इस खर्चे को प्रॉफिट में बदलना है इसलिए मैं तुम लोगों को आखरी बार बोल रहा हूँ सड़क चाप घुंडा गर्दी से जिन्दगी शुरू की थी अब स्टेट मिनिस्टर हूँ मुझे फिर से घुंडा बनने पर मजबूर मत करो इलेक्शन नजदीक आ रहे हैं पिछली बार वोट के लिए 5,000 मांगे थे इस बार 10,000 मांगेंगे हमें इसके लिए तैयार रहना है यहाँ वोट के लिए ही नहीं सीट के लिए भी पैसे देने हैं पार्टे हाई कमांड मेरी परवा नहीं करेगी तो मुझे बहुत दिक्कत हो जाएगी मेरे रास्ते से हट जाईए इसके बावजूद भी अगर किसी ने रोका तो तुम सब की डेट आफ बढ़ तो अलग अलग है लेकिन डेट आफ डेट एक हो जाएगी याद रखना चलता हूँ डालेंग डालेंग सब अच्छा ही हुआ है टी स्टेट का एडवांस दे दिया है अगले महने इलेक्शन है उसके बाद रजिस्ट्री होगी उटी टी स्टेट की तुम ही मालकिन हो तुम्हारा सर देखो आपकी नजर में वोटर की बड़ी कीमत है लेकिन हमें वोट की कीमत पता है एक बार वोट मिल गया ना फिर वोटर को कौन पूछता है पांस ताल के लिए हमी राजा, हमी मंत्री आज की ब्रेकिंग निउस हम आपके सामने MLA कल्यान प्रसाजी के बेहिमानी का खुला सा करने वाले है तुम सब की डेटा बड़ तो अलग अलग है लेकिन डेट अफ डेथ ही हो जाएगी जागर खुद कल्यान प्रसाजी के मूझ से ये बाते सुनने के बाद उन्हें मिनिस्चर के पद से ही नहीं बलकि पाटी के हाई कमांड ने उन्हें पाटी से भी सस्पेंड कर दिया है आपको बिना बताई पद से निकल दिया ये तो नाइन साफी है सर मैं एक बड़ा बदमाश हूँ ऐसा ही बोल कर इन्हों ने वीडियो में मान लिया सब लफंगे लोगों के ये बड़े नेता है लोग खाओ, सब थूसो और काम भी क्या है? खाना और सोते रहना और बचा ही क्या है? बाप रे बाप, कितने सपने दिखाए थे उटी में टी स्टेट लूँगा, करनाटक में कॉफी स्टेट लूँगा अगली एलेक्शन में जीतूँगा तो में होम मिनिस्टर बनूँगा तुम होम मिनिस्टर की बीवी बनोगी बाद में सीम और मैं सीम की बीवी क्यों जी, तुम तो मुझे CM की बीवी बनाना चाहते थे, तुम तो खुदी CM नहीं बन पाए, अभी देखो, नालाएक की बीवी बनकर बैठी हूँ यहाँ पर, मैं सोच रही थे, CM की बीवी बनने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखते क्या हो, जी, बताओ ना क्या करना ह बहुत बोल चुके हो आप जाओ छे अरे-अरे क्या कर रहा है निकाल उसे माफ कीजिए सर अपने लोग है मशली पकड़ना सीख रहे हैं गल्ती से आपके उपर गिर गया आप जाईए सर हुआ जाए सोरी सर्य सोरी सर मशली पकड़ते समाए समदर में सब मशलीयां तो नहीं पकड़ सकते न सर हमारे हाथ में आई हुई मशली पकड़ेंगे गलत मत समझीये अब जाएए कि झालत ते लिए झालत आफ झालत आफ जहें। ढाल्ट गहार दिपल wonderful उळवजट उल्या है सुर्या है वहाई देखे हुआ प्रख भूफ और दब लिरहेते दो चलोफ वर गिरहे थेसे कि अपिए नुब हुआ जाही जाही जाहाी। बता किसने तुम सबको भेजा है बता जल्दी बता इतना हैरान क्यों है मरा हुआ आदमी तेरे सामने जिन्दा कैसे खड़ाए यही सोच रहा है न तु मुझे मारना तेरे बस की बात नहीं है ना ही तेरे बाप से हो पाएगा वोट देना हरेक का हक है उसे पैसे दे कर मत खरीदो MLA एक रेप्रेजेंटेटिव होता है जो लोगों की समस्याओं को सरकार के पास ले कर जाता है बल्कि ये नहीं कि वो शेत्र का राजा बन कर बैठे जस्ट एक कर्मचारी है तुम सब कुछ भूल गये हो इसलिए याद दिलाने के लिए पोस्टस लगाए लेकिन तुम तो समझी नहीं पाए अब तक तो तुम्हें ही बदलने के बारे में सोचा था इस चुनाव शेत्र के MLA को बदलने के बारे में नहीं लेकिन अब बदलूँगा अगले एलेक्शन में चुनाव के लिए रेडि हो जाओ आपकी बार कलेक्शन नहीं, इलेक्शन होगा वोट फॉर्ड विने, वोट फॉर्ड विने इसका नाम विने अब हमारे चुनाओं शित्र से इंडिपेंडेंडिन उमीद्वार के रूप में कलियान प्रसाद जी के सामने खड़ा हो रहा है यहीं पैदा हुआ है, आपकी तकलीफे जानता है पैसे देकर आपका वोट नहीं खरीदेगा लेकिन आपके द्वारा डाले गए हर एक वोट को इनसाफ दिलाएगा इसे जिता कर तुम सब जीतना चाहते हो या फिर उस कलियान प्रसाद को वोट डलकर अगले पांच साल के लिए गुलाम बन कर जीना चाहोगे यह आपकी मर्जी है भाया, अभी तक पैसे लेके वोट देते थे लेकिन अब भले काम के लिए वोट देंगे हम अभी तक हमें कोई ऐसा नहीं मिला जो हमारा साथ दे आप खड़े हो भाया, इस बार हम वोट आप ही को देगे इसा क्या? यहाँ आप लोग बैट कर ताल खेल रहे हैं और वहाँ आपके सामने दूसरा लीडर खड़ा हो रहा है देखो, पैसे लेकर वोट डालने वाली जनता के रहते इनकी परवा नहीं करनी है आपका बोया हुआ बेड़ आपको ही छाओ देगा आपका डाला हुआ वोट भविशका फैसला करेगा अब किसे वोट देना है यह आप ही तेह कीजिए वोट भवा के वरवट आपको पंचर क्या बाब हुआ पंचर क्या बाबु अगाड़ चाहां तेह हैं खाला है पंचर देगे जाना हैं आप पंचर बना दोगे हां। हे। आगे जा के ये हमारे गाउं का मले बनेगा पंचर तोड़ा खट से बाना रे। तुम्हारे रोज जाने वाले रास्ते में अचानक तुम्हारी गाड़ी पंचर हो गई है। फरक नहीं दिख रहा है क्या। उसके साथ जैसे गाड़ी पंक्चर हुई तभी पंक्चर वालू का आजिर होना अजीब नहीं लग रहा है वैसे तो इलक्षन में खड़े होना भी अजीब बात है आप तो एमिले बन जाएंगे, असेमिली में चले जाएंगे, अब पंतो तरी रह जाएगा ना हम तो गुंडगर्दी ही करेंगे, और करेंगे भी तो क्या होगा मारना, काटना, जलाना और बलातकार करना हम किसको मारेंगे, किसको काटेंगे जानते हैं, तेरे दोस्तों को तेरे दोस्त सूरिया को बहुत पुरी मौत मारेंगे बाद में बच्चे कान जानते हैं आप, आपके साथ खुंती हैं ना वो, गोरी गोरी लड़कियां, जैसे चाहे मजे करेंगे, आयाशी करके, मुंबई रेड लाइट एरिया में जाके पेज देंगे उनको, सोच लेना, चलो रहे, आप सब को कुछ बताना चाहता हूं, लेकि मैं, मैं ये इलेक्शन नहीं लड़ूँगा, वाट, ए, सच सच बताओ, क्या तुम्हें किसी ने डराया, ऐसा कुछ नहीं है, मैं ये इलेक्शन नहीं लड़ूँगा, बस, ए, तेरी आखों में मुझे डर दिख रहा है, क्या बात है, बोल, हाँ यार, मैं डर रहा हूं, तो अब क्या करूँ, अगर जान का डर था तो, इस इलेक्शन में खड़ा होने के लिए तयार क्यों हुआ, कल ही नॉमिनेशन की लास्ट डेट है, कल तीन बजे एमारा ओफिस के पास हम सब तेरा वेट करेंगे, तू कल आ रहा है और नॉमिनेशन भी डालेगा, उल्टा सी करेंगे, शे, पता नहीं कहा रहे गया, अपने आपको समझता क्या है वो, फोन is not reachable, मेसेज भी नहीं जा रहा है, सम्हाल के रखना, बात के कारिक्रम में काम आएंगे, नमस्कार वोटर महराज, आपके अनमोल वोट, आप मुझे ही देंगे, देंगे ना, आप ही देंगे, अच्छा मोर्त निकलने से पहले, नॉमिनेशन करके आता हूँ, नमस्ते, इतना टाइम होगे, अभी तक नहीं है, चोटे भाई, आपके केंडिडेट अभी तक नहीं है, ना, राहुकाल शुरू हो चुका है, है हेड्यां प्रसाच चरीकी, एक हाँ, हुआ हो, हुआ हो, हुआ हो, हुआ हो, हुआ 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 है, हम तुमेर्स जाने आए है, सर्थ, परीदे अभीiser तड्याच कंई कि एकि एस्वे अच्छूरा है सुड्छूरा है सपनवाद ओड़ा इह... इसर राइसां? इसर इढ़ाई सपना? हैर रगपना? आपे, पिक न इढ़ाई से? सर इसर इसर इढ़ाई सर? हो रहा है नहीं, जो हुआ है वो बता रहा हूँ, पकड़ेजे लालाला, लाला, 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 लाला इस्पेक्टर साफ, छोटे भाई से कुछ बात करनी है, ओ की से? छोटे भाई, खुद को ही अकलमन सबस्ते हो, तुम्हारे रेंज की नहीं है, फिर भी मेरी थोड़ी सी अकल है, तुम्हारे इस्तेमाल की अत्यार को, मैंने भी यूज किया, सोशल मीडिया जोटे भाई, पॉलिटिक्स मतलब एक ऐसा समंदर, जिस पे सफर के लिए शिप चाहिए, या तो फिर बोट, तुमने खाली हाथ तैरना चाहा, तु बीच समंदर में डूप जाओगे तेरे जैसे नालाइक तो ही, बोट और शिप की ज़रूरत पड़ती है, मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं तुझे पीछा करके, शिकार करके पकड़ूँगा, क्योंकि मैं एक शार्क हूँ, सम्झा? वो सही मैं शार्क निकला। मेरा पड़ चाल रहा है? जुझे मारे मर रहा हूँ, तुम लोग गोली चला रहे हो, तेरी गोली सम्झा डरने वाला नहीं है, सम्झा? तुम पानी से दृना ताहिये, जाना है याना है यह फागो लोग है क्या पोई अपने लीच खुला छोड़के नाता क्या मैं तो टड़ी गिया मेरे लीच पे पूरी नसर डालता है घर में भापभाई है भी अभी तरह लीच जितता ही है अनकॉंडा नहीं बना पाया तुम लोगो को लीच और अनकॉंडा में फरक नहीं समझता है क्या लीच हो या अनकॉंडा हो बीन बजाने से भी कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है एक नहीं दो नहीं, पूरे 120 MLS को प्री-प्लैंड तरीके से किटनेप करके ले गया है मेरी समझ में नहीं आ रहा क्या करो ये सब मैंने किया है ये बात, अगर जनता या मीडिया को पता लगी तो इतने साल की महनत से बना मेरा पलिटिकल करियर बरबाद हो जाएगा आप फिक्र मत किजिए सर, ये हम पर छोड़ दीजिए किटनापेट से सारे MLS को कैसे सुरक्षित लाना है ये मुझ पर छोड़ दीजिए किरन, सर, दुरवा कहा है पता करो और तूरंट मेरी आफिस में आने के लिए का ओ, तूरंट ओके सर, मैं चलता हूँ सर बेटा, या है आपके बारे में सब कुछ पता चल गया बेटा, सच में ना इंसाफी हुई है मैं सच बोल रहा हूँ, लेकिन गल्ती तो उसने की है फिर हम लोगों को यहां लेकर क्यों आयो बेटा, चाहिए तो उसको अकेले रख लो और हम लोगों को छोड़ दो बेटा ठीक है, तुम लोग कह रहे हो, तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा उससे पहले मैं तुम सब से तीन सवाल पूछूँगा अगर तुमने सही जवाब दिया, तो मैं तुम सब को आज ही छोड़ दूँगा पहला सवाल, आप में से सब को कितने लोग जानते हैं क्योंने जाते हैं वो जो मेरी पसंदिदा फिल्म स्टार है। उसे देखे बिना मुझे नीन्दी नहीं आती समझें। दूसरा सवाल पूजा हेगडे को कितने लोग जाते हैं। पूजा हेगडे का मैं बहुत बड़ा फैन हूं। एक दूसरा गाना सुनाता हूं। सुना दूसरा सवाल नारायन स्वामी को कितने लोग जानते हैं। नारायन स्वामी ना। उनका वृत मैं हमेशा रखता हूं। तुम सनीलियोन को जानते हूं। पूजा हेगडे कितने आक्टर्स के साथ डांस केया ये भी जानते हूं। लेकिन, जन्ता के लिए अपनी जान भी कुर्बान करने वाले, नारायन स्वामी को नहीं जानते। कौन है बेटा वो, कोई देवता है क्या। हाँ, देवता ही है. लेकिन मंदर में रहने वाला देवता नहीं. जंता के दिल में रहने वाला देवता. नारायंड स्वामी. नमस कर सकते. यह क्या किया बहन जी? यहां होती हैं तो आपने यह कच्रा में डालने की बजाए यहां सड़क पर प्हेंग दिया हमेशाद कूड़े दान में डालती हूं आज ही जस्ट मिस हो गया को अंगरीजी बॉलना जानती हुद लेकिन यह नहीं जांती कि कच्रे को कूड़े दान में डालना चाहिए ये सब करने से ही बिमारियां फैल रही है और इंसान बिमार होते जा रहे हैं जरा उधर देखिए पुड़े दान में पुरा कच्रा भरा हुआ है उसे निकालने वाला मुंसिपाल्टी से कोई भी दिखाई नहीं दे रहा एक हपते से बोल रहे हैं कि आएंगे लेकिन अभी तब कोई नहीं आया और तुम कह रहे हो कि मेरे कच्रा फेकने से बिमारी आजाएगी हाँ तेरी बात से ना दुनिया बदले तेरी चीक किसी तक ना पहुचे ना राजना तेरा वल ही है तेरा साथी दब के नरह विश्वा से तेरी डोले डर के नरह उम्मीदे तेरे दिल में उटके नरह जजबात है तेरे रगने हलो, म्यूनिसिपल्टी ओफिस कौन बोल रहे, नारायन स्वामी जी है क्या अरे, आपको कैसे पता चले फोन में कैमरा लगाया हुआ है क्या वो, कुछ नहीं सर हमारी गवर्मेंट ओफिस में जब लैंड लाइन बचती है थो वो आपी का फोन होता है सर भोलिए, सौंदरिया कॉलोनी में पूरे दान फूरा भर गया है बेटा सारी कॉलोनी में बदबू फैल रहे है इसे जल से जल साफ करो ओ, ऐसा क्या? उसे साफ करने का काम हमारा नहीं है प्राइवेट वालों को कॉन्ट्रैक्ट दिया है क्या कहा? कचरा उठाने का काम भी प्राइवेट लोगों को दे दिया है तो फिर आप क्या कर रहे हैं? आप जैसे लोग के सवालों का जवाब दे रहे है नाराइजवामी ठीक है, उस कॉन्ट्रैक्टर का नंबर दो हलो? झालों का जप जढ़ीड़ारीक्टर का जप जबरीक्टर का जवाब दिएसे लोगों के जवाबार्द लोगों के लोगारीक्टर का जवाबारााँ झाल झाल पेशा से यही पे सुसु करता हूँ कल से यहाँ पर मत करना सिर्फ कल ही नहीं करूँगा बड़सो भी और आगे भी यही पर करता रहूँगा क्या हुआ क्या हुआ क्यूं नहीं पेशाप किया तो मच्छे लड़के हो इसी लिए नहीं कर पाए यह एक बीज है ऐसे क्या देख रहे हो इसको फेंक दोगे तो मिट्टी में मिल जाएगा लेकिन अगर इसे बोध होगे तो उसी मिट्टी को फाड़ कर यह जल्द ही बौधा बन जाएगा तुम इस बीज जैसे ही हो बेटा यह बीज एक बड़ा व्रक्ष बनेगा खाने को फल देगा अगर नहीं भी दे पाया तो कम से कम तस लोगों को च्छाओ देगा बारिश लाएगा अगर तुम इसे बोध होगे तो यह बीज बड़ा होके तुम्हारे बाद भी तुम्हारा नाम रौशन करेगा अब इसे बोना है या फेक देना है तुम्हारी मर्जी है बज़ो जोगो पहले तुम्हारा नाम रौशन करेगा बज़ो जोगो पहले तुम्हारा नाम रौशन करेगा पहले दूश्कों पत्तों यह भाईया, अक्कल नहीं है क्या? यहाँ इतनी सफाई है, यहाँ सुसु क्यों कर रहा है? वहाँ पब्लिक टाइलेट है, उधर जाके सुसु करना अरे, वाँ जाके हलका होने का दो रुपए ले ते रे पीने का पानी एक रुपए है रे, और हलका होने के लिए दो रुपए कहां से लाऊं मैं? यह, चलो जाओ यहाँ से जा रहा हूं मैं बेटा, राष्टी यह जंडे को उल्टा नहीं लगाते हैं, घलत बात राष्टी यह जंडे को ऐसे लगाते हैं, उपर केशरी, नीचे हरूं चलो, जंडा फैराओ क्या सोच रहे हो, तुम्हारा बोया हुआ बीज ही नहीं, मेरा बोया हुआ बीज भी बढ़ने लगा है जल्दी बेड़ बन जाएगा, चलो, फैराओ तुम्हारे माबाप कौन है, क्या करते हैं वो मेरे माबाप गानजे का ना धंडा करते थे पुलिस की पिटाई की वज़े से मेरे पापा नहीं रहे और मेरी माँ जेल में है तो मतलब तुम पढ़ते नहीं हो क्या? पहले पढ़ता था, मेरी माँ ने पढ़ाई बंद करवा के पुला की गानजे के धंडे में लग जाओ इसलिए उन्होंने मुझे स्कूल से भी निकलवा दिया, अब मैं स्कूल जाके नहीं पढ़ सकता मैं पढ़ाऊंगा तो पढ़ूगी? हाँ, पढ़ूँगा क्या कर रहे हो, स्कूल के बच्चों को दारू बेचना गलत बात है वो भी इतने चोटे बच्चों को, अठार है से कम उम्रवालों को दारू नहीं बेचनी पता है ना तुम कानून का उलंगन कर रहे हो कौन मैं? कानून के आखो पर तो पट्टी बन दी है, पट्टी निकालो और अपने पीछे जेब में डाल दो सिगरेट की दुकान स्कूल के बाजू में हो सकती है, मेरी वाइन शॉप नहीं हो सकती मैंने कानूनन लाइसेस लेके ये शॉप यहां खुली है, वैसे ही दंदा नहीं होने से हम परिशान है और दुमिया आकर उपदेश डेकर टाइम और दंदे की वाट लगा रहे हो, पढ़ाई करने वाले बच्चे कोई नहीं, पैसा मिलेगा तो, दूद पिने वाले बच्चे को भी दारू बेचूंगा मैं, समझा तू, मेरा दंदा ही धर्म है एक तो गलत काम कर रहे हो, उपर से चिला रहे हो आँ, चिलाओंगा, क्या कर लेगा तू इंस्पेक्टर सहब, आप इस पर इस तरह हाथ नहीं उठा सकते इसको कल आपको कोट में हाधिर करना चाहिए उसकी दारों के दुकान बंद कराके आपने हमारे लिए अच्छा काम किया है, साथ सच में आप जैसे लोग नेता बनेंगे तो हमारे लिए बहुत अच्छा काम करेंगे, साथ उस दिन जनता ने नाराण स्वामी को बहुत अच्छी मेजॉर्टी से जिताया था जनता से इतना प्यार पाने के बाद उनके सुक दुक जानने के लिए वो हर एक चोखट पर गए तब ही उनको पता चला कि उनके शेतर से गुजर रही गोदावरी नदी का पानी ना तो जनता को सिज़ाय के लिए और ना ही पीने के लिए मिल रहा है उन्होंने इस मामले को लेकर सरकार की नाकामियों के खिलाफ आवाज उठाई उस चुनोव शित्र की रेडियस कितनी है वहां के भौगोलिक हालात क्या है वहां के मौसम से कितनी बौई करनी पड़ेगी जिससे किसानों को अच्छी पैदावार मिले ऐसे बहुत सारे समस्याओं पर एक किताभी लिखकर जन्ता के बीच में गए और उनसे बात की सच कहूं तो आज मैं नहीं जीता बलकि मुझे जिता कर आप सबने लोकतंत्र को जिताया है इस बदलाव से देश की राजनीती में एक नहीं शुरुआत होगी मेरे हाथ में जो किताब देख रहे हैं इसमें हमारे चुनावक्षेत्र की कमी हो आप सभी की जरूरतों और उनकों मैं कैसे पूरा कर सकता हूँ इसमें मैंने ये सब लिखा है आज से ये हमारे चुनावक्षेत्र का समीधान है मैं असेम्बली में खड़े होकर आपकी इन सभी समस्याओं के लिए लड़ूँगा। मैं आने वाले पांच सालों में हमारे चुनावक शित्र की गती विधियां बदलने के लिए भरी असेम्बली में पूरी सच्चाई के साथ लड़ूँगा। और ये मेरा आप सबसे उपादा है। स्पीकर महदय, ये हमारे चुनावक शित्र की समस्याओं के किताब है। अगर मुझे थोड़ा सा समय मिल जाए, तो मैं उन सभी समस्याओं से आपको रूबरू कराना चाहूँगा। अरे आप लोग हस क्यों रहे हैं? मैंने कोई कॉमेडी की है क्या? नहीं न, हसना बंद कीजिए। अध्यक्ष महदय, नाराएंड स्वामी जी को देखकर ऐसा नहीं लगता कि एसेम्बली में आये हैं। किताब लेकर स्कूल में पढ़ने आये हैं ऐसा लगता है। अरे ये आप क्या कह रहे हैं? इसमें हमारे चुनाक शेतर की समस्या हैं लिखी है। साइलेंस, साइलेंस। आप स्पीकर महदय ने साइलेंस बोल आप फिर भी आस रहें। चुप हो जाएगे। ये क्या स्पीकर महदय ये तो आपकी भी नहीं सुन रहे है। इता है प्योंक शेका डिया अच्डित योज casino औरता है। बास कर रेटी जी, आज का अधिवेशन आप से शुद करते हैं अध्यक्ष महोदाय, पिछले सरकार की ब्रश्टाचार की वज़े से पूरे राजय का सर्वनाश हो गया है सर्व क्यों सर्वनाश हुआ है उसकी वज़ा बता रहा हूं अध्यक्ष महोदाय प्रचार तो राम राजय का हो रहा था, लेकिन राजय में राक्षस राजय हो गया है अध्यक्ष महोदाय इसलिए इस तरह बात करनी पड़ रही है यह क्या बोल रहे हो तुम, हमारी सरकार को राक्षस की सरकार बोल रहे हो मुँँ पे जुबान है तो क्या कुछ भी बोलोगे भासकर रेड़ी आगे के 5 साल तुम सत्ता में कैसे रहोगे या मैं भी देखूंगा ए तुम क्या देखोगे, मुँँ बन करके बैठो नहीं तो बैठ जाएंगे, बैठ जाएंगे, क्या कर लोगे तुम मैं क्या करूँगा हमारी मेजोरिटी कितनी है पता है ना सौ लोग हैं अगर हम चाहेंगे तो तुम में से एक भी एसेमली को छोड़ कर नहीं जा सकता भुरुख छित्र में कौरव भी सौ ही थे याद है ना लेकिन अंत में क्या हश्रू हुआ उनका हमने भी हाथ में चूड़िया नहीं पहन रखी बहुत बोल चुके हो तुम अब बैठ जाओ तुम कौन होते हो में बठाने वाले तेरे साम नहीं बोल रहा हूँ अगर हमें गुस्ता आ गया ना तो एसेमली छोड़के कोई भी बाहर नहीं जा पाएगा क्या रहा हूँ क्या कह रहे हो नहीं जा पाएंगे मतलब मारोगे हमें दम है तो आजा ना देखते हैं एक यारे हम लोग कुछ बोलते नहीं इसलिए सर पे चड़ गए ए तब से तुम ही हमें उकसा रहा हूँ तुम हमें उकसाएगा और हम भड़केंगे भी नहीं हम क्या गुंगर तोड़के बैठे हैं इम्मद है तो हमको रोक के दिखा जोज देखना है तो फिर आजाओ इधर का इधर ही फैसला कर देते हैं आजाओ, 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 आजाओ तो मैं बात करने के लिए अनुवती देता हूँ. Mohoday, आज इस सभा में मैं इन सभी के सामने एक बात बोलना चाहता हूँ. Proceed. Mohoday, यहां बैठे सभी लोग जनता के प्रतीनिधी हैं. जनता ने वोट दी, इसलिए ये जीते. वोट देने वाली उस जनता के बारे में कोई बात ना करके इस सभा में एक दूसरे को कोसना, जगड़ा करना अच्छी बात नहीं है, साहब. देखा जाए तो यह बेशर्मी है. अध्यक्ष महoday, नारायन स्वामी जी अपनी मर्यादा का उलंगन कर रहे हैं. जनता ने आख बंद करके वोट डाल कर हमें नहीं चुना है. अध्यक्ष महoday, इनकी मजाल तो देखिए, हमें बेशर्म बोलता है. इस बात के उपर तो नारायन स्वामी जी को तुरंध हमसे यहां क्षमा मांगनी चाहिए. अभी के अभी? भासकर रेड़ी जी, अरे मैंने तो लोकतंतर की बेशर्मी बोला था, आपको बेशर्म नहीं बोला. देखिए, शमाओं और जगडे से सभा के समय को बरबाद करने की बजाए, हमें मिलकर जनता की जरूरतों और समस्याओं के बारे में बात करनी चाहिए. मतलब हम यहां जगड़ा करने आये क्या? हमारे मुख्यमंत्री और हमें जनता का पालन कैसे करना है तुम बताओगे? अध्यक्ष महोदाय, यहां पर आये सारे नेताओं से, नारायन स्वामी जी को ख्षमा अभी क्या भी मांगनी ही होगी? उनके वर्ताब से तुम क्यों दुखी हो रहे हो? सब ठीक हो जाएगा साहब, एक बार फिर आपको बोलने का मौका जरूर मिलेगा साहब गुंगे को माइक पकड़ा देंगे तो कुछ फाइदा थोड़े ही होगा जिसने भी मौका देंगे होने वाला कुछ नहीं है, सुच समझ के तो बात ही नहीं कर पाता है ये ये गोलू, क्या बात कर रहे तू? पगल हो गया क्या? मुझ बंद करके यहां से निकल जा, जा उसकी बातों का बुरा मत मानियेगा साहब उसने कुछ भी गलत नहीं कहा सुबईया तुम उसकी बातों में गुस्सा देख रहे हो और मैं उन बातों के पीछे चिपी वज़ा महोदै, हमारे चुनावक शेत्र में सारे संसादन हैं लेकिन उन्हें कैसे इस्तिमाल करना है हमारे लोग ये ना जानने की वज़ा से पीछे रह गए इस बारे में सरकारी पार्टी को कई बार विनती करने के बाद भी वो लोग फंड्स अलोट नहीं कर रहे हैं अगर ऐसा ही रहा, तो हमारे चुनावक शेत्र की जनता हम पर भरोसा कैसे करेगी बोलिये महदय नाराण स्वामी जी, आपके चुनावक शेत्र की जनता की समस्या के बारे में अगली बैठेक में जरूर चर्चा करेंगे अब बैठ जाए स्पीकर महदय, अभी तो मैंने बस अपनी बात रखनी शुरू ही की है और आप मुझे बैठने के लिए बोल रहे है नाराण स्वामी जी, प्लीज आप बैठ जाए स्रिनिवास जी, आप बात कीजिए अध्यक्ष महदय, इस सभा में सभी को बोलने का अधिकार है मुझे अपने चुनावक्षेत्र की समस्याओं के बारे में बात करने दीजिए प्लीज नाराण स्वामी जी, आप बैठ जाएए कम से कम, मुझे दस मिनिट तो बोलने दीजिए महदय, विंती है स्रिनिवास जी, आप अपनी बात रखिए स्पीकर साब, सियम के राज में राज की हालत देखेंगे तो द्वापर युग का मानो राम राज जो वापस आ गया हो महदय इस बात मैं नहीं क्या रहा हूँ, स्वयम जंदा जानारदन बोल रही है महदय स्पीकर साब, राम ने राज के आत्रेता युग में जो आपर युग पाला है स्रिक विष्टी जी ने, पहले ठीक से व्यास तो जानने, फिर बात करें बोला था ना, गुंगे को माइक थमा देने से कुछ नहीं होने वाला, देख लिया नेता तो ऐसा होना चाहिए, जिसके सदन में बोलने से सब थर-थर कांपे, सब की धज्या उड़े, जरुरत पड़े तो वो लड़ने पे आ जाए ये सारे गुण होते हैं सदन के नेता के, पर हमारे इस नेता को देखो, इनमें एक भी ऐसा गुण नहीं है हम सभी लोगं ने अपनी पढ़ाई लिखाए बंग करके, आपको इलेक्शन जितवाया था, किसलिए, ताकि हम सब लोग पे रोज़कार बैठारे पुछना करें लेकिन आपको देखके तो लगता नहीं है, ये आप हमारी समस्याओं को दूर कर पाएंगे ऐसा बोल रहा हूं बोलके कुछ गलत मत समझिए, और सम्भली में गला फाड के चिल्ला के बात करने वाले को ही नेता बोलते हैं एक जुझारू नेता ही हमारी समस्या को सुलझा सकते हैं एक सलहा देता हूं, एमिले पत से ना, आज ही इस्तिफा दे दो अध्यक्ष महदे, हमारे चुनाउक्षितर के चारों और पानी ही पानी है, लेकिन एक घुड भी पीने लायक नहीं है, महदे वहां के लोगों की स्थिती बहुत खराब है, महदे जरा उनके बारे में कुछ सोची है और सिर्फ एक यही समस्या नहीं है, साहब शिक्ष्या, चिकिट्सा, रोड, मैं तो कहता हूँ, पूरक शित्र समस्याओं ही समस्याओं से भरा है, महदे इसलिए मेरी आप से विंती है कि अध्यश महदे, नाराण स्वामी जी के चुनाव शित्र में सिर्फ और सिर्फ जनता को ही सारी समस्याइ हो रही है लेकिन इनके राज्य में सरकार बनाने वाली पार्टी के गुंडों की वज़े से वहा के जनता की जान जा रही है अध्यक्ष महदे सत्ता इनके हाथ में है और पैसे बनाना ही इनकी पार्टी का मकसद है दरसल सत्ता में रहकर इन्हें अपनी दारू की दुकाने चलानी है और सारा इल्जम हम पे धोपना है अद्यक्ष महदः, हम सिर्फ दारू की दुकान ही चला रहे हैं साब ये विपक्ष के लोग जब सत्ता में थे, तब सीधा बॉतेल आउसी चला रहे थे साइलेंस साइलेंस मैंने क्या गलत कहे दिया अध्यक्ष महोदाई ये रमादेवी कौन है क्या चरीतर है इनका एक जमाने में रेड लाइट इरिया में उन्होंने क्या गुल खिला है सब जानते है और चि Förएब щाहा जिया कि जाँ झालेंसundred जाने के जामने के जाँ झालेंस नहोंने क्या क्या गुल आपारेंस विले रागेनस तुछ किया जया है कर दो करोड की जनता में से सिर्फ दो सु निन्यानवे लोग ही यहां आये हैं मतलब बदलना जनता को नहीं है बलकि हमें बदलना चाहिए हमारे उपर भरोसा करके हमको बोट देके जिताने वाली जनता के लिए हमें कोई लडाई या जंग करने की जरूरत नहीं है बलकि उनकी समस्याओं की चर्चा करके उनकी जरूरतों को पूरा कर दे यही भात है लेक यह बहुत ही पवित्र और महापुरुशों की जगा है, यह संसत्भवन है देखा जाये तो यहाँ पर आप जैसे लोगों के लिए कोई सान नहीं है यहाँ पर सिर्फ सहसी, सच्चाई का साथ देने वाले, इमानदार लोग ही आने चाहिए जब ऐसे लोग इस संसत्भवन में आने चुरू होंगे सिर्फ और सिर्फ तभी इस राज्ये और देश का भला हो सकता है उदास क्यों हो आप? मैं हार गया जनता से वादा करके उसे ना निभाने वाला नालायक बन गया है क्या हो गया अंकल? आप ऐसे क्यों बात कर रहे हैं? सत्ता में आते ही हम कुछ भी कर सकते हैं सोचने वाले नेताओं को बदलना होगा जब तक ऐसा नहीं होगा हमारा ये समाज कभी नहीं बदलेगा ऐसा है तो मैं उनको बदलूगा अंकल क्या कहा तुम बदलोगे? हाँ अंकल मैं बदलूगा तो ठीक है चलो मच से यह वादा करो मैं वादा करता हूं अंकल उन साब को मैं सच में बदल दूगा बदलना है तुम को ही बदलना है तुम ही बदलोगे अंकल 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 पिता जी के साथ किसी ने क्या किया उससे हमारा क्या लेना देना हम लोग जनता की सेवा करने वाले हैं हमें यहां बुला कर तकलीफ देना ठीक बात नहीं है जनता की सेवा क्या जनता की सेवा करते हैं आप लोग एक एक करके बताइए हर महीने बुजर्गों को रैशन मिल रहा है और यही नहीं अपाईजो को हर महीने पेंशन दिया जा रहा है बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता दिया जा रहा है कितने अच्चे काम कर रहे हैं ये सब सेवा नहीं है क्या जनता की सेवा करने का मतलब टाइम पर राशन का चावल और दाल देना है क्या नहीं न, 20 साल के लड़के को बेरोजगारी भता क्यों देना? वो मेहनत नहीं करेगा क्या? दो एकड जमीन वाले किसान को राशन क्यों देना? वो फसल होगा नहीं सकता क्या? आप लोगों की मेहनत करने की काभियत को मार कर उनकी पैदावार करने के एक शमता को बुरी तरह कुचल रहे हैं जिस दिन आप लोग जनता को मौफ की चीज़े देने के बजाए उनको ये बताएंगे की मेहनत करना ही बहतर है उसी दिन आप लोग जनता की सची सेवा कर पाएंगे सर मतलब हम पर बिना यकिन के जनता हमको जिता रही है आपका नाम मारूती राव है ना? हाँ आपका चुनाओ शित्र रामापूरम है ना? सही कहा, रामापूरम ही है आपके रामापूरम के बारे में आप क्या जानते थोड़ा बताएंगे सर क्या रखा है रमापुरम में, 4-4 वाड है, 6 सरकर्य हस्पताल है, और 20 प्राइवेट हस्पताल है, उसके बाद 12 सिनेमा घर और 130 वाइन शॉप है, इसके अलावा अलग-अलग छेत्रे के लोग हैं, अलग-अलग जात के लोग हैं, और अलग-अलग धर्म के लोग हैं, बाकी OC कास्ट, तो सब कुछ मिला जुला के 1 लाख, इनके अलावा BC, SC, ST ये सब मिला के 2 लाख वोटर हैं, उतना ही नहीं, फिल्म डिरेक्टर सुकुमार जी और हीरोइन अंजली जी दोनों यही पैदा हुए थे, कुंडली निका लोग है क्या? नाइस इन्फरमिशन सर, उसी रा 50,000, त्रियां है 2,28,000, बाकी लोग है 3rd जेंडर, वहाँ बारिश और पानी की सुविधा ज्यादा होने के कारण, धान और गन्ना जैसे फसलों के लिए वो जमीन अनुकुल है, अब हम प्रॉब्लम की बात करेंगे, रामापूरम मेन सेंटर में एक बड़ी डंपिंग या एक वेपर्शी पार्टी होने के नाते आपको गवर्मेंट का सपोर्ट नहीं है, लेकिन आवाज उठाने के लिए असेंबली तो है ना, समस्याओं पर वहां क्यों नहीं बात करते, जनता ने वोट देकर आपको असेंबली इसलिए भीजा, क्योंकि उनको यकीन था कि उनक जनता की क्या बात है, वो नोट लेके वोट नहीं देने क्या हमें, उनको क्या बोलोगे, पैसे लेकर वोट डालना आखिर जनता को सिखाया किसने, आप जैसे नेताओने ही ना, वोट पर नोट की आशा रखने वाले ही नहीं है, वोट का इंसाफ चाहने वाले लोग भी है, आप क्या करते हैं? अगर अब भी आप लोग नहीं सुधरोगे और ऐसा ही करते हैं? सुरिया, इनको समझाने का कोई फायदा नहीं है। ये लोग ऐसे ही रहेंगे, मेरी बात मानो, सब को मार डालो। अरे, रुको भाई, रुको। अगर आपको मारना है तो हमें मार दीजिए। लेकिन मरने से पहले हम सब बदलना चाहते हैं। हमको एक चांस तो दीजिए। इतने दिन जनता के पैसे कैसे लूटना है यही सोचते थे। अब एक मौका दे दो हमें। जनता के पैसे को जनता तक लोटाना है यही सोचेंगे अब। उस नारायन स्वामी के सपनों को हम सच करके दिखाएंगे। उसका नाम है सूरिया। औरड़ी एक मंडर केस में वो सजा काट रहा है। सत्ताधारी पार्टी के सपोर्ट से वो जील से बाहर निकला है। बहुत शातिर है वो। बड़ी होश्यारी से वो दोनों पार्टीों के MLA को किडनाप करके लेके गया है। उसका प्लान क्या है। उसने क्यों किडनाप किया है। उसके सिवा और किसी को पता नहीं है। समझ गया सर। वो जहां भी हैं सब MLA को सेफ लिलाने के जिम्मेदारी मेरी। हुआँआँआँ़। एक उनको मार के मिलिट को लिकर जल्दी आ रहे है कौन आता देखता हूं रुक जाओ इसका इसको बनेरा अनलता ररभी नुक इसको बनाव इसका विसको अनलता हूं इसको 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 आता हूं इसको आता हूं कि अरो कि अरारू कि जरारू आया रए कि अरारू कर दो, कर दो! करतेके बंदीक! कर दो! तूमाई! बोलो दुरुबा सोरी सर, लगता है हमारे आने के खबर उनको पहले ही लग रही वोट? हा सर, जब तक हम पहुँचे, वो सब MLA को लेकर याँस चला गया तो अब क्या होगा? आज शक्ती परिक्षन है, आज अगर MLA को नहीं ला पाएंगे, तो स्टेट पे एक बड़ा इशू बन जाएगा तुम किसे भी किमत पर उन MLA को यहाँ ले आओ ओके सर, आई विल ट्राइ माई लेगल बेस्ट ये लीजे मैटम फाई, सब के दस्तकत हैं इसमें हमारी गवर्मेंट को सपोर्ट करने वाले MLA के लिस्ट, सब गुआ है, विश्यू अल्ड़ाइस थैंक यू सब विल्कम विल्कम राज जी में पहली बार महिला चीफ मिनिस्टर बनने के लिए कंग्रेचुलेशन्स शामला भारती जी बेस्ट विश्यू थैंक यू एक आदमी की अच्छे काम की वज़े से आज हम सभी लोग एक नई सोच के साथ इस एसमली को देख रहे हैं ये वाद तो हमें मानना ही पड़ेगा ये सदन पवित्र मंदिर जैसा है इसकी गरिमा के लिए हमें सभे बरताव करना ही पड़ेगा सबसे पहले मैं विपक्ष पार्टी से दर्फवस्त करूँगा क्योंकि बास जनता की जो भी समस्याएं हैं उसका जिकर इस सदन में करें अधेक्ष मौदै असेंबली का सत्र चालो होने का आज पहला दिन है और पहले ही दिन विपक्ष पार्टी के सदस्यों को पहले बोलने का मौका देने के लिए मख्यमंत्री जी को स्पीकर सहाब को मेरी तरफ से और मेरी पार्टी की तरफ से धन्यवाद देना चाहूंगा पिछले दो सालों में करोना महामारी ने जनता के जीवन को अस्त व्यस्त बना दिया है जनता के स्वास्ते के बारे में अब समय आ गया है कि हम जाग जाएं उसके लिए गरीब लोगों को इंसाफ दिलाने के लिए सारे विपक्ष के तरफ से मैं प्रार्थरा करता हूँ इस मुद्दे पे मैं राज्य के मुख्यमंतरी शेमलाजी से दरफस्त करूँगा कि कुछ बोले हैं अध्यक्ष महुदे सबसे पहले बिना जगडा किये ऐसे अच्छे वातावरण में जन्ता की भलाई के लिए और उनकी उन्नती के लिए एक उप्योगी बिल को इस सभा में प्रस्तूत किया गया है जिसके लिए विपक्ष पार्टी की नेता राम मोहन राव जी का और उनकी पार्टी का आप सब के समक्ष इस फाइल पर मैं सबसे पहले दस्ताख़त करती हूँ तुमने जो सोचा उसे पा लिया सूर्या नेक्स टार्गिट क्या है हमारे देश की तरह की जो कोई भी रोक रहा है वो लोग ही मेरा नेक्स टार्गिट वोग ही मेरा नेक्स टार्गिट